Standardization of teaching and learning, वो जो हम ग्लोबल एजुकेशन रिफॉर्म के तहत बात कर रहे थे, सबसे पहले हमें एक एक करके देखना है कि एजुकेशन रिफॉर्म मूवमेंट किन चीज़ों को फोकस करती है जो हमारे लिए आ, मुश्किल साबित हो सकते हैं या जहाँ से हमारे स्टूडेंट्स के जो राइट्स हैं वो वायोलेट हो सकते हैं। तो जो प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स बन गए हैं वो जैसे मैंने अर्ज़ किया वो one size fits for all है कि भाई हर देखिए आपके जो बच्चे हैं वो उनके अंदर इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, there are mental differences, there are socio economic differences, they have emotional differences, they have social differences, they have cultural differences, they have attitudinal differences. आप डिफरेंसेस गिनते जाएं और वो ख़त्म नहीं होते। तो ऐसी सूरत में आप इस तरह के प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स बनाएंगे कि भाई उनके अंदर रहकर चीज़ें सीखनी हैं, उनसे बाहर नहीं जा सकते, तो आप आपको बहुत मुश्किल भी पेश आएगी और वो सारे बच्चे उस तरह से सीख ही नहीं सकेंगे, कुछ पीछे रह जाएंगे और कुछ आगे निकलना चाहेंगे तो आगे नहीं निकल पाएंगे। So then little regard for local context and individual differences. जो पॉलिसी बनाई गई है ये सबसे बड़ी बात तो ये है, आप चले हैं ह्यूमन राइट्स को प्रोपगेट करने, लेकिन दर हकीकत वो वायोलेट हो रहे हैं, क्योंकि आपने जब एक स्टैंडर्ड बना दिया, मतलब एक छोटा प्राइमरी स्कूल, देखिए एक सैलाब ज़दा घर के अंदर एक छोटा एक ऐसा कैंप स्कूल है, वहाँ बैठा हुआ बच्चा जो कुछ सीख रहा है वो किसी इलीट स्कूल के ECE के एनवायरनमेंट में जो बच्चा सीख रहा है, उन दोनों पर एक तरह के स्टैंडर्ड्स किस तरह से लागू हो सकते हैं। हर किसी के हालात मुख्तलिफ हैं और आप समझते हैं कि इक्वालिटी और इक्विटी में यही फ़र्क है। इक्वालिटी में बराबर के हालात दिए जाते हैं और ये जो हमारी जर्म मूवमेंट है वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन उनका ख्याल है कि हर किसी के लिए इक्वल और एक जैसे मौक़े होने चाहिए, जबकि साइकोलॉजिस्ट हमारे ये कहते हैं कि वो इक्विटी की बेसिस पे होने चाहिए, जिसको जितना हिस्सा चाहिए उतना हिस्सा उसको दिया जाना चाहिए। तो अब ऐसा है कि वो कहते हैं कि जी ये जो आपका कॉन्टेक्स्ट है और ख़ास कल्चर है उसको तो इग्नोर कर रहे हैं। आप कहाँ रहते हैं, किस तरह के हालात में रहते हैं, क्या खाते पीते हैं, आपके लिए और दूसरों के लिए एक तरह के स्टैंडर्ड कैसे बनाए जा सकते हैं। फिर decontextualize comparison and measurement. देखिए अब आप मुख्तलिफ लोगों के अंदर मुख्तलिफ सलाहियतें हैं तो उनके सीखने की रफ्तार और सीखने का अंदाज़ भी तो मुख्तलिफ है। वो मासूम बच्चे जो मुख्तलिफ घरों से आए हैं, वो बच्चे भी हैं, वो बच्चियां भी हैं, वो अमीर भी हैं, वो गरीब भी हैं, वो किसी पश्तून घर से आए हैं या पंजाबी घर से आए हैं, वो सब एक तरह से नहीं सीखते। अगर किसी बच्चे को जिस तरह का हम शुरू में माहौल देते हैं उसके इंटरेक्शन में वही चीज़ें आती हैं जो उसने देखी हैं। फिर ऐसी सूरत में आप किसी एक स्टैंडर्ड के ऊपर।
रहेंगे तो आप उनका जो कॉन्टेक्स्ट है उसको इग्नोर करेंगे। तो ज़रूरत इस अमर की है कि ना सिर्फ ये कि उस कॉन्टेक्स्ट को इग्नोर ना किया जाए बल्कि सेलिब्रेट किया जाए, उसको इन्हेंस किया जाए, उसकी पर्सनालिटी को, उसकी आइडेंटिटी को, उसके तशख़्ख़ुस को हमें मज़ीद बेहतर करना है, मज़ीद बाहर लाना है, उसकी जो सलाहियतें हैं उनको हमने बेहतर करना है, ना कि हमें उन्हें स्नब करना है। तो अब देखिए सॉलबर्ग 2011, जिन्होंने जर्म पे सबसे पहले एतराज़ किया था, ये कहते हैं we now witness uniformity and standardization, creative learning, risk taking, customized teaching and learning, and a culture of shared responsibility and trust have almost no place in the educational system. देखिए कितनी बड़ी बात है कि जितने आपके इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट थे ECE के, जो बच्चे को देना था, क्रिएटिव लर्निंग देनी थी, उसको रिस्क लेना सिखाना था, उसको Teaching and Learning उसके मुताबिक कस्टमाइज करनी थी एज पर नीड्स, और फिर ये कि हमें शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी थी, उसको कम्युनिटी का हिस्सा बनाना था। ये सब चीज़ें अब एजुकेशनल सिस्टम में तो है नहीं अगर आप स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं, यानी दूसरे लफ्ज़ों में हर बच्चा जैसी सलाहियत रखता है उसको उसके मुताबिक बेहतर से बेहतर तरबियत तभी दी जा सकती है जब उसका नीड एनालिसिस कर लिया जाएगा। और finally teacher directed learning is on the rise in many of the countries including our country. बहुत से ऐसे इसी के स्कूल्स हैं और पूरी दुनिया के अंदर जहाँ पे टीचर डायरेक्टेड लर्निंग है, जो क्योंकि स्टैंडर्ड है, तो जैसी Teaching जो है वो क्लोज एंडेड होगी, उसके कंट्रोल्ड स्टैंडर्ड्स होंगे, तो बच्चे की आज़ादी वैसे वैसे ख़त्म हो जाएगी और उसके हकूक़ भी उसी तरह से स्नब होंगे।